Welcome to unique classes of DBG. देखिए हमारे पास Infinite series का D'Alembert's Ratio Test, मतलब आपको है हम इसका जो आपको था प्रूफ जो है हम Theorem हम प्रूफ कर चुके हैं, राइट। अब जो है हम इस पर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। देखिए तो हमारे पास तीन क्वेश्चन है जो इस तरीके से आपको जो है इसको आपको D'Alembert's Ratio Test जो है इसकी मदद से आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सबसे पहले इसका रूल देख लेते हैं, रूल क्या कहता है, फिर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन भी देख लीजिए, कन्वर्जेंसी आपको चेक करना है, यहाँ पर भी आपको कन्वर्जेंसी, देन आपको कन्वर्जेंसी बताना है आपको कि कन्वर्जेंस है या फिर डाइवर्जेंस है। तो ये चीज़ आपको देखिए, तो रूल में देखिए ये छोटा सा आपको रूल लिखा हुआ है। पहला नंबर में फोर, ए, फोर आपको D'Alembert's Ratio Test rule. अब यहाँ पर देखिए फाइंड एनथ टर्म, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एनथ टर्म इसका निकाल लेंगे। क्या करेंगे अपन, एनथ, एनथ टर्म निकाल लेंगे, फिर बाद में हम इसके साथ जो करें, ठीक है। दूसरा नंबर पे find U N plus one replacing N by N plus one in U N. क्या मतलब, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यू एन प्लस वन निकालना है। इसके लिए क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे एन के जगह पर एन प्लस वन, किसमें, यू एन में। फाइंड यू एन बट्टा में यू एन प्लस वन। तीसरा नंबर पे काम करेंगे, यू एन बट्टा में यू एन प्लस वन निकालेंगे, मतलब भाग देंगे, भाग देंगे। अब देखिए फाइंड, अब इसमें लिमिट लगाएंगे, ठीक है, इस वाले में आपको लिमिट लगाएंगे और यहाँ से मान लेंगे आपको एल, मतलब आपको लेट कर लिया गया। देन पहला कंडीशन में देखिए यहाँ पर आपको दो कंडीशन दिया हुआ है, मतलब आपको तीन कंडीशन है, ठीक है। फर्स्ट कंडीशन है आपको देखिए, अगर आपको जो है एल क्या हो, वन से बड़ा हो, देखिए ग्रेटर देन है ना, वन से बड़ा हो तो आपको क्या बोलेंगे, sigma U N is convergent. क्या बोलेंगे, convergent. अगर लेस देन हो तो डाइवर्जेंट, अगर बराबर हो तो आपको बोलेंगे टेस्ट जो है फेल है। अगर ये कंडीशन हो जाता है आपको यहाँ पर करना है क्या चीज़, Comparison test, जो हम लोग देख चुके हैं पहले भी, इस पर क्वेश्चन भी सॉल्व कर चुके हैं ना। हाँ, तो ये Comparison test की मदद से हम लोग क्या करेंगे, आपको सॉल्व करेंगे। तो फिलहाल देखिए हम क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर इसका फर्स्ट को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। देखिए अब इसको क्या करते हैं, हम इसका सॉल्यूशन बना लेते हैं। फैक्टोरियल वन बट्टा में कितना आपको वन है ना, फैक्टोरियल टू बट्टा में टू है। तो आपको सबसे पहले क्या करना, आपको एनथ टर्म में ले लेना, तभी तो आप आगे सॉल्व करेंगे। तो मैं यहाँ पे बोल दूं यू एन बराबर में आपको जो है एनथ टर्म ऑफ सीरीज, क्या चीज़ है, यू एन एक nth term of the series है। देन देखिए आपको जो है ना यू एन बराबर में हम लोग क्या लिखेंगे, इसका एनथ टर्म। देखिए ऊपर वाले की बात अगर आप कर लेते हैं वन टू थ्री फोर, मतलब एन टाइम चल रहा है। नीचे वाले की बात कर ले वन टू थ्री, ये तो एन है, पावर में देखिए टू थ्री वन, यहाँ पर तो वन तो होगा ना, वन का power one one two three four, अरे भाई ये फोर है, तीन है तो ये चार होगा ना। तो इस तरीके से आपको चलेगा, मतलब ये भी एन टाइम चल रहा है। अब तो कोई मुश्किल नहीं है। आप देखिए अगर आप यू एन निकाल लेते हैं, इसके बाद आपको क्या करना है, यू एन प्लस वन निकालना है। क्या चीज़, यू एन प्लस वन। तो यू एन प्लस वन कैसे निकालेंगे, फैक्टोरियल एन प्लस वन, मतलब एन के जगह पर मतलब एन प्लस वन डालना है, एन प्लस वन का होल पावर में एन प्लस वन।
ओ बिल्कुल एन प्लस वन, अब दिक्कत नहीं है। अब मुझे ये बताइए, अब इसको क्या करना है, आपको डिवाइडिंग करना है, तो मैं अब यहाँ पे डिवाइडिंग कर देता हूँ। तो यू एन बट्टा में नाउ लिख देते हैं, मतलब अब हम क्या करते हैं, डिवाइडिंग करते हैं। यू एन बट्टा में यू एन प्लस वन, मतलब यू एन का मान बोली तो ये वाला पार्ट है फैक्टोरियल एन और एन का पावर में एन। अच्छा डिवाइडिंग करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा ना, हाँ ऊपर चला जाएगा, एन प्लस वन और नीचे में फैक्टोरियल एन प्लस वन। तो आप यहाँ पर पहुंच गए, तो आगे इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए तो कोई तो लॉजिक होगा यहाँ पर आगे काम करने के लिए। तो देखिए आप इसको ऐसा करिए, सबसे पहले हम ऊपर करते हैं, तो आपको ये फैक्टोरियल एन है ना, और नीचे देखिए ये आपको फैक्टोरियल एन प्लस वन है। आप इसको ऐसा खेलिए, अच्छा ये एन का पावर एन, इसको रहने दीजिए, अब इसको रहने दीजिए, मैं बात कर लूँ, अगर आप चाहे तो इसे फैक्टोरियल एन को जो है आप कॉमन नहीं, इसको रहने दीजिए, तो नीचे वाले को तोड़ लेंगे, दोनों में से किसी एक को तोड़िए, एन का पावर में एन गुने का एन प्लस वन है, अच्छा और यहाँ पर एन प्लस वन है और यहाँ पर देखिए ये होल पावर में भी एन प्लस वन है। आप चाहे ना तो इसे ऐसा लिख सकते हैं, एन प्लस वन का पावर में n into n plus one. देखिए ना इससे फायदा अपना हो जाएगा कि नीचे वाले से आपको क्या हो जाएगा, एन प्लस वन बाहर कर लेंगे, फैक्टोरियल में है बाहर कर लेंगे, और ये आपको फैक्टोरियल एन बन जाएगा, मतलब एक बाहर, ओ, ये क्या लिखा गया, मतलब आपको एक क्या हो जाता है, आपको घट जाता है ना फैक्टोरियल वाला जो चक्कर है, बिल्कुल। इससे क्या होगा कि ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट कैंसिल, और ये देखिए ये आपको आ चुका है एन प्लस वन बट्टा में एन का पावर एन, मतलब होल पावर में एन। देखिए ना दोनों का पावर एन था तो एक साथ लिख दिया, अब दोनों को डिवाइडिंग में मतलब सेपरेट कर देंगे तो ये एन के एन में गया तो वन प्लस वन बट्टा में एन का पावर एन। अगर आप इसमें ये यू एन बट्टा में क्या लिखा हुआ है, यू एन प्लस का वन, आप इसमें चाहे तो लिमिट लगा सकते हैं। मैंने बोला limit n tends to infinity U n बट्टा में यू एन प्लस का one, limit n tends to infinity one plus one बट्टा में एन। ये देखिए ये चीज़ है ना, अब देखिए आपको नॉर्मल सा यहाँ पर काम कर लेना, काम क्या करना मैं बता दूं। देखिए आओ हाँ ये देखिए ये लिमिट है ना, आपको क्या करना है ये, अच्छा एक चीज़ है, मुझे एक चीज़ ये बताइए क्या आपको जो है ये, ये डायरेक्ट एक फार्मूला मतलब ई के लिए होता है, ई, ई जानते हैं ना, ये एक्सपोनेंशियल जिसकी हम लोग बात करते हैं उसके लिए फार्मूला होता है, लेकिन वो एक्स में चलता है, x tend to infinity one plus one बट्टा में एक्स पावर, तो इस तरीके से आपको चलता है वो, लेकिन तो एक्स में चलता है कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर एन में चल रहा है इसमें भी दिक्कत नहीं है। तो आप इसके जगह पर क्या लिख सकते हैं, ई लिख सकते हैं। अब देखिए ई का जो मान होता है ना टू पॉइंट समथिंग होता है, तो चलिए समथिंग होता है टू से तो होता है ना भाई, तो ये क्या होगा वन से क्या होगा बड़ा होगा, ओके। और एक चीज है, अगर ये आपको सिग्मा यू एन वन से बड़ा है तो आप उसे क्या बोलेंगे, convergent बोलेंगे। Is the rule, rule देख चुके हैं आप, हाँ, तो रूल आपको ख्याल रखना है, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन सॉल्व हुआ, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। अब हम इसमें क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये अपना प्रश्न है दो नंबर में, आपको इस तरीके से है, बिल्कुल आपको यहाँ तक मालूम है। अगर आप मुझे ये बता दें वन प्लस दो का पावर पी है ना, आप सबसे पहले यहाँ पर यू एन निकाल लीजिए, एनथ टर्म में आपको निकालना यहाँ पर जरूरी है। तो देखिए ये one two three four, one का पावर पी का आंसर भाई वन, मतलब ये वन का पावर पी होगा, ये तो क्लियर है। मतलब आपको ये वन मतलब आपको एन, फैक्टोरियल क्यों भाई, फैक्टोरियल है ही नहीं है तो फैक्टोरियल की जरूरत ही नहीं है। मतलब आपको एन पावर में पी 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 लिख दीजिए पी, ठीक है। Factorial two, factorial three, factorial four, five, मतलब आपको जितना ऊपर उतना नीचे। इसका क्या मतलब, आप यहाँ पे फैक्टोरियल में एन डालेंगे, बोलेंगे यहाँ पर भाई फैक्टोरियल वन is a one, तो वहाँ पर तो दिक्कतें नहीं है। आगे आगे हम लोग बात कर लेते हैं। अगर आप यहाँ से यू एन प्लस वन निकाल लेते हैं, अगला टर्म एन, एन में एन प्लस वन रिप्लेसिंग करना है, रूल आप देख लीजिएगा, ठीक है। एन प्लस वन का पावर में आपको पी डालना है और फैक्टोरियल में एन के जगह पर एन प्लस का वन, यहाँ तक कोई मुश्किल नहीं होगा। देखिए आगे आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डिवाइडिंग वाला चक्कर लगाना है, यूएन के बट्टा में यूएन प्लस का वन, ठीक है। तो यूएन आपका ये रहा, देखिए एन का पावर में पी बट्टा में फैक्टोरियल एन, अगर इसको बट्टा में डालेंगे ना तो ये भाई साहब ऊपर जाएगा, मतलब पलट जाएगा, हाँ पलट जाएगा, और नीचे वाला जो है एन प्लस वन का पावर में पी। हाँ अगर आप यहाँ पर पहुंच चुके तो अब यहाँ पर बात यह है ना कि कुछ कुछ काटने कूटने की बात चलेगी। अब देखिए ना क्यों, देखिए ये आपको जो है ना ये फैक्टोरियल एन है, यहाँ पर एन प्लस वन है, यहाँ पर एन का पावर पी है, यहाँ पर एन प्लस वन है। आप ऐसा कर दीजिए यहाँ पर कि आप यहाँ पर देखिए ये एन का पावर पी है ना, एन का पावर पी लिख दीजिए, फैक्टोरियल एन है ना, आप इसको ऐसा कर लीजिए, क्या कर लें, हाँ मतलब इसको भी हम तोड़ सकते हैं, कोई मुश्किल की बात नहीं, या फिर आप इसको कर लीजिए काम, तो वही से वही बात होगा फैक्टोरियल एन। अब यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर क्या कर लेना है, अच्छा एन का पावर पी और ये, अच्छा इन दोनों को एक साथ कर लीजिए, बड़ा फायदेमंद होगा। देखिए ना ये भी पी वाला, ये भी पी वाला, इससे क्या फायदा अपने को हो जाएगा। देखिए पी वाले को एक साथ करिए और ये वाले को एक साथ, फैक्टोरियल एन प्लस वन, कोई दिक्कत नहीं, इसको तोड़ लेंगे, डोंट वरी। फैक्टोरियल एन, अगर इसकी बात कर लेना तो ये एन का पावर पी और ये एन प्लस वन का पावर में पी। देखिए दोनों पी वाला था, अपन क्या किया पी वाले को एक साथ कर लिया। अब यहां से, अब यहां से क्या करेंगे, इसका एन प्लस वन बाहर कर दीजिए और ये तो ए, कट जाएगा, एगो दिक्कत की बात नहीं है, और नीचे में आपको फैक्टोरियल एन बच जाएगा। अच्छा इस चीज़ की बात कर लेना तो आप मुझे ये बताइए इसमें जो है, अच्छा इसको हम नीचे लाके लिखे तो आप क्या लिखेंगे, इसको नीचे लाके लिख रहे हैं मतलब एन प्लस वन का एन का पावर में पी। भाई आप पलटी मारेंगे ना ये ऊपर जाके वही बन जाएगा, ऊपर एन का पावर पी ऊपर चला जाएगा ना, वही बन जाएगा। हाँ हाँ बिल्कुल। अब देखिए मैं बता दूं, ये factorial n factorial n cancel, n plus one. अच्छा इस चीज़ की बात कर ले तो ना, तो अब यहाँ से, अब हम लोग यहाँ से क्या करते हैं, अब लिमिट लगाने का चक्कर करते हैं, लिमिट लगाने का देख लीजिए, ये वन बट्टा में एन, अच्छा इसको एन में ये सेपरेट कर दीजिए, एन एन कैंसिल, मतलब वन वन बट्टा में एन का पावर में पी। देखिए आपको यहाँ पर जो है ना मतलब कुछ अच्छा चीज़ बन गया। अच्छा चीज़ बनने का क्या मतलब, देखिए अगर आप इसमें लिमिट लगाते तो ये वन बट्टा में एन है, देख लीजिए लगा ही देते ना, दिक्कत क्या है। आप लगा दीजिए limit n tends to infinity U n बट्टा में यू एन प्लस वन, ठीक है, और लिमिट जो है आपको इसमें भी लग जाएगा ना, लिमिट एन प्लस, अच्छा n tends to infinity n plus one dividing में वन प्लस वन बट्टा में एन, अच्छा ये एन लिखाएगा ना, हाँ पावर में पी। अब मुश्किल नहीं है अपने को, अपने को अब मुश्किल है ही नहीं है। देखिए ये एन है ना, ये तो यहाँ पर इन्फिनिटी पहुंचा भाई जीरो। आओ आप मुझे बताइए अगर किसी इन्फिनिटी में कोई संख्या जोड़ते भाई तो ये तो पहले से इन्फिनिटी है, इसमें कोई संख्या जोड़ेंगे तो इन्फिनिटी भाई, कोई कुछ संख्या जोड़ेंगे तो इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। अब समुद्र में दो चार बाल्टीन पानी डालिएगा तो उसको कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, अब समुद्र ही हुआ पहले से। तो आप बताइए यहाँ पर आपको इन्फिनिटी मतलब आपको, अच्छा एक चीज़ है, यहाँ पर तो एन के जगह पर इन्फिनिटी हो चुका है, ये वन प्लस इसके एन नीचे यहाँ पर इन्फिनिटी मतलब जीरो, वन के बट्टा में है जीरो। अब देखिए यहाँ पर आपको पी बात कर ले, एक्चुअल बात कर ले तो ये देखिए ये ये वन का पावर पी वन इस बराबर में इन्फिनिटी। अच्छा एक चीज बताइए, वन बड़का कि इन्फिनिटी बड़का? भाई इन्फिनिटी बहुत बड़ी संख्या हो चुकी है, उसके अनंत वाली संख्या वैसे कहते हैं ना। हाँ तो आप बताइए यहाँ पर वन से ये क्या होगा, आपको बड़ा होगा, तो आप यहाँ पर हेंस कह सकते हैं finally hence sigma U N जो है क्या होगा, convergent होगा, convergent. चलिए अगला प्रश्न को अपन सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर जो होगा अपना तीन नंबर होगा। तो देखिए अपना जो है अगला प्रश्न ये है, ये तीन नंबर है। आप इसमें देख लीजिए, देखिए आपको इस तरीके से टोटल है, बिल्कुल है। आप मुझे ये बताइए इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाए, है बड़ा मस्त है। आपको देखिए मैं बता दूं, ये two x plus three x square बट्टा में है ना, एनथ टर्म पता है, मतलब आपको यू एन मालूम है, एन प्लस वन बट्टा में एन का पावर तीन, एक्स का पावर में एन। ओ कोई मुश्किल नहीं है, हाँ दिक्कत नहीं है। आप मुझे ये बताइए यू एन तो निकल चुका, अपन क्या करेंगे यू एन प्लस वन निकालेंगे, वही नॉर्मल सा चीज़ है, एन प्लस वन और ये प्लस वन मतलब टू, एन प्लस वन का पावर में तीन और ये अच्छा एक्स एन प्लस वन, अच्छा एक्स का पावर में ये एन प्लस वन है, यस। और देखिए मुझे ये बताइए कि अगर आप यू एन बट्टा में now U N plus one निकाल लेते हैं तो अच्छा आपका यू एन जो है ये वाला पार्ट है, मतलब एन प्लस वन बट्टा में एन क्यू और ये गुना में जो है एक्स का पावर, मानिए ना यहाँ पर है गुना में, हाँ आप गुना करेंगे तो ये भाई साहब ऊपर जाएगा, मतलब एन प्लस वन का पावर में क्यूब, और ये वाला पार्ट आपका नीचे।
हाँ बिल्कुल एन प्लस टू और एक्स का पावर में एन प्लस वन। कोई तो लॉजिक बनना चाहिए तभी तो कुछ होगा। हाँ अच्छा एक चीज़ है, ये एन प्लस वन पावर तीन, ये एन प्लस वन मतलब पावर चार बन गया, पावर जुड़ जाता है गुना में। एक्स का पावर, अच्छा नीचे एन का पावर थ्री, इसके साथ तो आप कुछ कर नहीं सकते। मैं बोलता हूँ ना इनको रहने दीजिए अभी, बाद में इसको देखेंगे। आ, एक्स का पावर एन और यहाँ पर एक्स का पावर, अच्छा एक चीज़ है एन प्लस टू भी अपने पास, मैं बोलता हूँ ना इसे भी अभी रहने दीजिए, बाद में इसको भी देखेंगे क्या चक्कर होगा। अगर इसकी बात कर लेना तो यहाँ पर देखिए एक्स का पावर एन है, अगर आप चाहें ना ये एन प्लस टू तो बाहर जा चुका है, एक्स का पावर में एन प्लस वन, इस भाई साहब को नीचे ले आइए तो एक्स का पावर में माइनस का एन, ये पावर जुड़ेगा minus n plus n cancel, मतलब नीचे में एक्स। अगर आप इसे ना तो ये इसका साथ आप क्या करिएगा, वो कुछ करने के लायक भी नहीं बचा हुआ है वो। और नीचे में बात कर ले n cube n plus two, अब यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ ना, ये आपको वन बट्टा का एक्स। हाँ एक चीज़ है, ये एन प्लस वन का पावर में कितना है, चार है। अगर ये चार है तो मतलब ये बाइनोमियल वाला एगो आपको मतलब फार्मूला वाला जो चक्कर होता है, ए प्लस बी का पावर जो एन वाला होता है, वो फार्मूला यहाँ पर लगाना पड़ेगा। या फिर आप दूसरा ऑप्शन है ए प्लस बी का होल स्क्वायर को गुना करिए दो मरतबा, फिर वैसे तोड़िए। तो चलिए मैं आपको मतलब ए प्लस बी का मतलब हम मैं या अच्छा यहाँ पे लिख देते ना फार्मूले तो लिखना है, कौन बड़ी बात है। तो इसके लिए भाई इसको तोड़ेंगे ना, इसके लिए ए प्लस बी का अगर आप जो है ना चार करते हैं तो आप नॉर्मल सा ए प्लस बी का होल स्क्वायर ए प्लस बी का होल स्क्वायर करके गुना करके मतलब तोड़ के लिख सकते हैं। या फिर आपको बाइनोमियल याद है तो वो लिखिए, और एक्चुअल में ज़्यादातर याद नहीं होता है तो आप वैसे भी तोड़ कर लिख सकते हैं, कोई खास मतलब गुना नहीं है उसमें। चार ए क्यू बी, चार ए स्क्वायर मतलब चार ए बी क्यू, और यहाँ लास्ट में जो है ना प्लस बी का पावर में चार। तो देखिए ये इस तरीके, ये बी का पावर चार है, इस तरीके से यह मतलब ए प्लस बी का पावर चार का फॉर्मूला होता है। तो मैं आपको बता दूं, आ, ये एन प्लस वन का पावर चार है ना, तो मैं आपको इस फार्मूला पे ले जाता हूँ, एन के जगह पर मतलब ए के जगह पर एन और बी के जगह पर वन, मतलब ए का पावर चार मतलब एन का पावर में चार प्लस सिक्स ए स्क्वायर मतलब n square b square, one का भाई स्क्वायर करेंगे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, चार ए क्यू मतलब वन एन का क्यू, चार a cube b, b into one, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसको, चार ए, ए के जगह पर वन कोई फर्क नहीं, ओ सॉरी ए के जगह पर एन है, सॉरी सॉरी सॉरी, बी के जगह पर वन क्यू मतलब वन का क्यू कोई दिक्कत ही नहीं है इसको, प्लस बी का पावर चार, अरे भाई बी का पावर चार मतलब वन का पावर चार वन, और डिवाइडिंग में एन क्यू और एन प्लस टू इंटू में वन बट्टा एक्स। ये भाई साहब एक एक्स्ट्रा भाई साहब आ चुका है आपका वन बट्टा एक्स, इसके साथ जो है ना कोई लॉजिकली खेलना पड़ेगा आपको।
आ एन का पावर चार है, मैं इसको क्या करते हैं ना, एन का पावर चार से ऊपर नीचे दोनों में भाग लगा देते हैं, कोई दिक्कत होगा क्या? नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये नीचे भी है इनका पावर चार, इसके नीचे भी इनका पावर चार, दोनों में इनका पावर चार, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, दोनों आपस में कैंसिल भी हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए मैं क्या करता हूँ, एन का पावर चार से आओ, एन का पावर चार से भाग लगा देते हैं, या आप ऐसा भी कर सकते हैं एन का पावर चार से भाग लगाइए या फिर कॉमन लगाइए, वही बात हो जाएगा। नहीं देखिए एन का पावर चार ऊपर में कॉमन ले लीजिएगा तो ये वन हो जाएगा, और यहाँ पर सिक्स एन स्क्वायर के बट्टा में आपको एन का पावर में चार बन जाएगा, ये चार एन क्यू के बट्टा में एन का पावर चार बन जाएगा, क्योंकि देखिए ना इसको आपका काम बन जाएगा, यहाँ से वन के बट्टा में एन का पावर चार बन जाएगा। और डिवाइडिंग वाला जो चक्कर होगा ना, आ, ए, एन क्यू है ना, एन क्यू एन, मैं क्या कहता हूँ इसमें से एन, इस, इन, इनमें से एन कॉमन ले लीजिए, तो ये एन का पावर चार बन गया, एन इसमें से कॉमन लिए तो वन है, ये दो बट्टा का एन। तो देखिए अब मैं बता दूं यहाँ पर आप, आपको ऐसे यहाँ तक हम लोग पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पर क्या कर ले, क्या कर ले, अच्छा ये दोनों भाई साहब गया, रिजल्टेंट क्या आ चुका है यहाँ पर, ये वन सिक्स, अच्छा ए सिक्स नीचे में बट्टा में एन स्क्वायर बनेगा, ये ये एन देखिए नीचे अब क्या एन का पावर चार है, ये कैंसिल, नीचे चार बट्टा एन, ये वन बट्टा का एन का पावर में चार। देखिए आप यहाँ पर पहुंच चुके, अब दिक्कत नहीं होगा आपको, अब डायरेक्ट इन्फिनिटी वाला डालेंगे तो ये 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 जीरो बनेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। यहाँ पर दो बट्टा में एन, आइए इंटू का वन बट्टा में एक्स, ये बराबर। अगर यू एन बट्टा में यू एन प्लस वन आप यहाँ पर क्या लगाएंगे, लिमिट लगाएंगे, n tends to infinity, limit n tends to infinity U n बट्टा में यू एन प्लस वन, तो बताइए क्या रिजल्टेंट आएगा। आ, आ, इसमें भी लिमिट लगा देंगे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, फिर से लिख दे क्या, फिर से लिखना पड़ेगा, लिख लेते एक मरतबा, सिक्स बट्टा में एन स्क्वायर, चार बट्टा में एन, वन बट्टा में एन का पावर चार, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर क्या कर, अच्छा एन का पावर चार स्क्वायर, अच्छा पावर चार है तो ये पावर तीन बनना चाहिए, चार एन क्यू था, आओ चार एन क्यू था, कोई दिक्कत नहीं हुआ क्या? बोले छोटा सा गड़बड़ हो गया, ये चार एन जो लिखा हुआ था ना, मतलब यहाँ पर का एक स्टेप छूट गया, वैसे दिक्कत नहीं होगा, मतलब आंसर में कोई मुश्किल नहीं, लेकिन यहाँ पर आप लिखा हुआ है तो लिख देंगे ना चार एन, मतलब यहाँ पर आपको प्लस का, प्लस का, अच्छा तो हमका हमारे पास तो मिटाने का भी चक्कर है, हम मिटा के लिख देते हैं, दिक्कत नहीं होगा, कोई मुश्किल नहीं हो जाता है। देखिए चार एन है ना, तो चार एन के बट्टा में भी ना आपको एन का पावर चार बनेगा, प्लस वन बट्टा एन का पावर चार, बस यही थोड़ा सा छोटा सा चीज़ था। मतलब आपको ये जो है ना, ये ये चार बट्टा में एन जैसे बचा बना ना, तो मतलब आपको जो है यहाँ पर एन स्क्वायर, यहाँ पर एन का पावर तीन बन जाएगा, दो दो जगह चार था, हम लोग सिंगल चार सिर्फ यूज किए। देखिए ना ये चार एन, ये चार बट्टा में एन क्यू बनेगा और ये वन बट्टा में एन का पावर चार बनेगा। अब वही चक्कर है, कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर आपको क्या लिखना, चार बट्टा में एन क्यू एगो डाल देना बस।
तो देखिए मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पर वन बट्टा चार बट्टा में एन क्यू, वन बट्टा में एन का पावर चार, आई जो, जो डिवाइडिंग जो है वन प्लस टू बट्टा में एन इंटू वन बट्टा में एक्स। हाँ ये जो है ना आपको थोड़ा मस्त होगा क्वेश्चन, मुझे पता है, मस्त का मतलब क्या चीज़, एन के जगह पर अगर इन्फिनिटी डाल ले तो ये वाला तो जीरो बन जाएगा भाई, नीचे इन्फिनिटी नंबर के नीचे ये भी, ये भी इन्फिनिटी, ये भी इन्फिनिटी, ऐसा है क्या? कोई इन्फिनिटी नहीं बनने वाला, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, मतलब आपका बन चुका वन ऊपर में, ये तो है सच। नीचे में ये भी वन, नीचे भी तो जीरो, वन बट्टा वन इंटू वन बट्टा एक्स। सीरियस बात करें तो वन बट्टा एक्स आ चुका है इसका, अरे वन बट्टा एक्स आ चुका। अब आपको तो मुश्किल हो गया, हाँ आप कैसे पता करिएगा, क्योंकि यहाँ पर एक्स है, आपको तो पता ही नहीं है कि ये वन से बड़ा है कि क्या, कौन छोटा कौन बड़ा, भाई बड़ा मुश्किल हो गया आपके लिए। तो अब मुश्किल नहीं है, मैं यहाँ पर आपको देखिए अगर एक, एक चीज़ लिखा हुआ था रूल में, अगर आपको जो है ना ऐसा हो जाए, देखिए मैं आपको पहले लिख दूँ, यहाँ पर छोटा सा लैंग्वेज लिख देते हैं, series sigma U N is convergent, अच्छा convergent if अगर वन बट्टा एक्स क्या होता है, वन से ग्रेटर देन होता है, ये तो आप भी जानते हैं ना। हाँ तो आप यहाँ पर ऐसा कर लीजिए, इधर उधर कर दीजिए तो एक्स लेस देन वन हो जाएगा। देन आपको फिर यहाँ पर लिखिए series sigma U N is divergent, divergent. देखिए ये आपको होगा अगर वन बट्टा एक्स आपको लेस देन होता वन, तो ये तो आपको रूल भी कह रहा है ना, आप इधर उधर कर दीजिए, मतलब पलट दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स आपको लेस देन वन। एक चीज है, आपने यहाँ पर पहुंच गया, अरे भाई दोनों लेस देन कैसे बन जाएगा यार, हाँ मिटा दिए इसको, और यहाँ पर जो है अपना ग्रेटर देन बनेगा। अच्छा ये तो आपको, ये आपको लेस देन था, आ, ये आपको लेस देन है तो ये उलट के ग्रेटर, ग्रेटर देन। अब मुश्किल नहीं है यहाँ पर। एंड आप एक और काम कर लीजिए, व्हेन वन बट्टा एक्स बराबर में वन हो जाए, ये क्या था मालूम है, लास्ट वाला जो सीन था, एक्स बराबर में वन, मगर एक्स बराबर में जो वन होता है तो हम बोलते हैं क्या चीज़, मतलब जो टेस्ट होता है वो फेल कर जाता है। अगर टेस्ट की बात करें तो डी एलेम्बर्ट्स की बात कर लेते हैं, D'Alembert's Test fail. अगर डी एलेम्बर्ट टेस्ट फेल हो गया तो क्या मतलब, तो मैंने बोला था यहाँ पर अगर वो फेल कर जाए ना तो आपको Comparison test आप पहले भी पढ़ चुके हैं, वो वाला टेस्ट का क्या करना है यहाँ पे प्रयोग कर लेना है। तो मैं चलिए अब थोड़ा सा और लंबी कहानी चलेगी, दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं यहाँ पर, अगर आपको पता है एक चीज़ यू एन बराबर में, ये टेस्ट फेल हो चुका है इसलिए यू एन बराबर में एन प्लस वन बट्टा में एन क्यू, यही है क्या? हाँ यू एन देख लीजिए, होगा ये। आ, हाँ, आप चाहे ना तो इसको आ, मतलब एन के डिवाइड में ये गया तो क्या बन जाएगा, एन बट्टा में एन क्यू प्लस वन बट्टा में एन क्यू। आप यहाँ पर जो है ना मतलब वन बट्टा में एन स्क्वायर और ये वन बट्टा में एन क्यू। अच्छा ये यू एन ए का मान चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं बता दूं वी एन के बारे में, एक्चुअल में जो वी एन जो होता है ना आपको, देखिए ये वन बट्टा एन स्क्वायर, ये भी वन बट्टा एन का पावर थ्री है। एक्चुअल में बात कर ले तो बंदा यहाँ पर तो ऊपर वाले में वन ले लेगा जो हाईएस्ट पावर होता है, जो नीचे वाले में भी आप बोलेंगे हाईएस्ट पावर, लेकिन यहाँ पर देखिए ये आपको जो है देखिए वन बट्टा एन स्क्वायर, ये वन बट्टा एन का पावर थ्री है, तो यहाँ पर जो हम लोग लार्ज वाले लेंगे वन बट्टा एन स्क्वायर वाले को लेंगे, ठीक है, is a V N square वाला। आपको यहाँ पर वी एन लेना इस तरीके से। और देखिए इसमें आ, वी एन तो ले लिया, नाउ आप हमको यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि आपको जो यू एन बट्टा में भी ये Comparison जो टेस्ट होगा उसके रूल से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। यू एन बट्टा में अगर वी एन निकाल लेते हैं, अच्छा यू एन बट्टा में वी एन, यू एन तो आपका क्या था, ये वाला पार्ट था या फिर ऊपर वाला पार्ट बोलिए, तो एन प्लस वन बट्टा में एन क्यू, वी एन का मान वन बट्टा एन स्क्वायर मतलब एन स्क्वायर बट्टा में वन पलट जाएगा, मतलब आपको कैंसिल एन प्लस वन बट्टा में एन, एन एन सेपरेट कर दीजिएगा तो N N cancel, one plus one बट्टा में एन, तो ये आपको निकल चुका है यू एन बट्टा में वी एन, ये तो क्लियर आपका हो चुका है। आपको यहाँ पर लगाना है limit n tends to infinity U N बट्टा में वी एन बराबर में, इसकी बात कर ले तो limit n tends to infinity one plus one बट्टा में एन। हाँ एक चीज़ है, अगर आप इन्फिनिटी यहाँ पर डालते तो वन प्लस जीरो वन, ये क्या है भाई, तो अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी थोड़ा सा और शांत होइए। हाँ मानते हैं यहाँ पर देखिए आप ग्रेटर देन वन तो है ये वन, अच्छा वन हो चुका है, ये बराबर में वन हो चुका है। अगर मैं बात कर लूँ यहाँ पर कि आपको जो है छोटा सा एक मतलब आप जब ये Comparison test में रूल देखे होंगे तो वहाँ पर एक चीज़ लिखा होता है कंपेयरिंग वी एन विद आपको वन बट्टा एन का पावर पी, जो वी एन है उसको एन के पावर पी से आप क्या करिए, कंपेयरिंग करिए। तो भाई साहब मेरा वी एन है वन बट्टा एन स्क्वायर, अगर इसको कंपेयरिंग करिएगा एन का पावर पी से तो पी का वैल्यू टू, पी बराबर में टू, ये ग्रेटर देन वन है, बोलिएगा बिल्कुल है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे hence finally, hence sigma V N is convergent. तो ये चीज़ आपका यहाँ पर आपको क्या हुआ, सॉल्यूशन बन चुका है। ऐसे एक्चुअली बात करें तो इसमें क्वेश्चन बहुत सारा है, ठीक है। फिलहाल ये जो है हमने तीन क्वेश्चन इसमें आपको क्या कर दिया, अभी आपको सॉल्व कर दिया, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ।